हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jay janki study center में। आज हम लेके आए हैं decimal दशमलव, बिल्कुल बेसिक से। ये लिखा है decimal, इसको हम हिंदी में बोलते हैं दशमलव। इसको हम एक और नाम से जानते हैं पॉइंट, जैसे थ्री पॉइंट फाइव, या तो इसको ऐसे ही बोल सकते हैं तीन दशमलव पाँच। दशमलव लगाने का नियम, पहला नियम क्या है, जैसे यहाँ एक है, एक बटा दस, एक बटा दस को हम लिख सकते हैं, नीचे जीरो को हटाएंगे तो क्या होगा, जीरो पॉइंट वन, क्योंकि ये जीरो हटेगा तो क्या होगा, दशमलव एक अंक बाद लगेगा, तो यहाँ एक हो जाएगा, दशमलव एक अंक बाद चला जाएगा। अगर इसको हम ऐसे बोलेंगे दो बटा दस, तो यह क्या हो जाएगा, दो के दो यहाँ रह जाएगा, ये जीरो कटेगा तो क्या होगा, दशमलव एक अंक, नीचे एक जीरो है तो दशमलव एक अंक बाद होगा, यहाँ पर हो जाएगा एक अंक बाद, यहाँ पर जीरो स्टैंडर्ड के लिए लगा देते हैं। और इसको हम लिख सकते हैं पच्चीस बटा दस। अगर इसको दशमलव लगाना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर ये जीरो हटाएंगे तो दशमलव कहाँ लगेगा, एक अंक बाद लगेगा, क्योंकि नीचे एक जीरो है, दशमलव हो जाएगा यहाँ पर। अगर वन टू फाइव है, एक सौ पच्चीस है, इसको अगर हमको यहाँ लगाना है दस, तो नीचे कितना जीरो, एक जीरो है, तो दशमलव कितना अंक के बाद होगा, एक अंक के बाद। इसके बाद अगर यहाँ दो जीरो लेते हैं, एक में कितना से करना है, सौ। अगर इसको दशमलव लगाना है तो क्या करेंगे हम, नीचे कितना जीरो, जो दो जीरो है, दो जीरो का हटाएंगे तो दशमलव कितना अंक बाद होगा, दो अंक बाद, तो मेरा अंक एक ही है तो एक क्या करेंगे, जीरो डालेंगे। हम दशमलव कहाँ पर होगा, यहाँ पर। अगर हमको दो में करना है, ये सौ है, अगर इसको दशमलव लगाना है तो क्या करेंगे, नीचा कितना जीरो है, दो जीरो है, दशमलव कितना अंक बाद होगा, दो अंक बाद, लेकिन मेरा अंक कितना है, एक ही है, तो और एक क्या करेंगे हम, जीरो लगा लेंगे और दशमलव यहाँ पर डाल देंगे। अगर यहाँ पच्चीस है, इसको क्या करेंगे हम, फिर से लगाएंगे तो नीचा कितना जीरो है, दो जीरो है, दशमलव कितना अंक बाद होगा, दो अंक बाद, तो मेरा यहाँ दो अंक दिया हुआ है, दशमलव यहाँ डाल देंगे। अगर दो अंक नहीं दिया रहता तो क्या करते हैं, यहाँ पर हम जीरो लगाते हैं।
अगर फिर यहाँ दिया है एक सौ पच्चीस, अगर यहाँ पर तो यहाँ मेरा अंक कितना जीरो है, दो जीरो है। अगर दो जीरो का हटाएंगे तो दशमलव कहाँ होगा, दो अंक बाद होगा, दो अंक बाद दशमलव हो गया, एक अंक रह गया। यहाँ पर मान लो सात है, अगर इसको हमको दशमलव में चेंज करना है तो नीचे कितना जीरो है, तीन जीरो है, तो दशमलव कितना अंक बाद होगा, तीन अंक बाद, लेकिन मेरा अंक कितना है, एक ही है। तो क्या करेंगे यहाँ पर दो अंक दो जीरो डाल के तीस तीन अंक पूरा देंगे। अगर यहाँ मेरा सतहत्तर है, इसको हमको हज़ार से करना है, अगर दशमलव लगाना है तो क्या करेंगे, यहाँ तीन जीरो है तो दशमलव कितना अंक बाद, तीन अंक बाद, लेकिन मेरा अंक कितना है, दो ही है, तो एक जीरो लगा के तीन अंक पूरा देंगे और दशमलव यहाँ डाल देंगे। अगर यह एक सौ पच्चीस है तो नीचे मेरा कितना जीरो, तीन जीरो है, अगर तीन जीरो को हटाएंगे तो दशमलव कितना अंक बाद, तीन अंक बाद, एक दो तीन दशमलव यहाँ लगा देंगे। अगर मेरा यहाँ चार जीरो रहेगा तो चार जीरो को हटाएंगे तो दशमलव कितना अंक बाद लगेगा, चार अंक बाद, लेकिन मेरा अंक कितना है, तीन ही अंक है, तो एक जीरो डाल के चार अंक पूरा लेंगे, दस दशमलव यहाँ डाल देंगे। अगर इसको चाहे तो हम भाग विधि से भी निकाल सकते हैं। जैसे एक बटा दस है, इसका अर्थ क्या है कि एक में हमको दस से भाग करना है, एक में दस से भाग ऐसे ही लाएगा। अब दस से एक नहीं कटेगा तो यहाँ क्या करेंगे हम, दशमलव डालेंगे, दशमलव डालेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो। अब दस से कितना बार में कटेगा, एक बार में कट जाएगा, यानी इसका हो जाएगा जीरो दशमलव एक। अगर हमको दो दो में कितना से भाग देना है, दो बटा दस है, यानी हमको दो में कितना से भाग देना है, दस से। दस से दो में नहीं लाएगा, यहाँ क्या करेंगे हम, दशमलव डालेंगे, दशमलव डालेंगे तो यहाँ क्या डालेंगे, जीरो हो जाएगा। अभी दस से ये कितना बार में कटेगा, दस दूना बीस, दो बार में कट जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे, जीरो डाल देंगे। अब इसका मान कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो जीरो दशमलव दो। अगर हमको इसको पच्चीस से भाग देना है, अगर पच्चीस बटा दस लिखा है इसका अर्थ है कि पच्चीस में हमको कितना से भाग देना है, दस से। तो इसको दस दूना बीस कर सकते हैं, फिर यहाँ पाँच। अब दस से पाँच नहीं लगेगा तो यहाँ क्या करेंगे हम, दशमलव दशमलव डालेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो। हम दस के पहाड़ा में पचास कितना बार में आता है, पाँच बार में। यहाँ तुम्हारा पचास से पचास कट जाएगा, इसका मान कितना आ जाएगा, दो पॉइंट फाइव। ये भाग विधि से भी बना सकते हैं। अगर सात बट्टे एक हज़ार दिया हुआ है तो इसमें क्या करेंगे हम, सात में एक हज़ार से भाग करेंगे। सात में अगर भाग करेंगे एक हज़ार से तो कितना दशमलव रहेगा, यहाँ कितना हो जाएगा, एक जीरो हो जाएगा। फिर हज़ार से नहीं लाएगा, एक और जीरो डालेंगे तो फिर यहाँ पर एक जीरो लेंगे। अभी भी हज़ार से नहीं लाएगा तो एक और जीरो डालेंगे, फिर यहाँ पर एक जीरो लेंगे। अब ये कितना बार में हज़ार से सात हज़ार कितना बार में कटेगा, सात बार में, यह पूरा पूरा कट जाएगा। तो इसका मान कितना आ गया, सात बटा हज़ार का मान आ गया दशमलव जीरो जीरो सात। इसको यहाँ पर हम जीरो स्टैंडर्ड के लिए जीरो लगा देते हैं। अब यह एक सौ पच्चीस बटा कितना, एक हज़ार है, यानी एक सौ पच्चीस में हमको कितना से भाग करना है, एक हज़ार से। एक हज़ार से इसमें भाग नहीं लगेगा तो यहाँ दशमलव डालेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जीरो हो जाएगा। अब एक हज़ार से कितना बार में लगेगा, एक बार में कितना हो जाएगा, एक हज़ार। इसको जीरो पाँच दो ये कट जाएगा। अब कितना आ जाएगा, दो सौ पचास। अभी भी यह नहीं लगेगा, अब हज़ार से नहीं लगेगा तो फिर यहाँ क्या करेंगे हम, एक जीरो लेंगे, एक जीरो लेंगे तो कितना बार में लगेगा, दो बार में लगेगा। ये कितना हो जाएगा, दो हज़ार। अब घटेगा तो कितना होगा, पाँच सौ। फिर ये हज़ार से नहीं लगेगा, फिर यहाँ एक जीरो डालेंगे। अब ये कितना बार में लगेगा, ये लग जाएगा पाँच। यहाँ पे क्या डालेंगे, जीरो डाल देंगे। दूसरा क्या है, decimal को चेंज करना है। जैसे यहाँ पर जीरो पॉइंट वन टू दिया है, इसमें क्या करना है हमको, दस। अभी decimal को चेंज करने के लिए क्या करते हैं, अगर जीरो को हटाना है तो यहाँ पर कितना दशमलव दो अंक, एक जीरो हटा, दशमलव कितना अंक बाद जाएगा, एक अंक बाद जाएगा। तो यहाँ पर वन टू पहले से है, ये दशमलव एक अंक बाद जाएगा। तो यहाँ पर कुछ नहीं अंक है तो जीरो डालेंगे, यहाँ चले आएगा। इसका एक और रूल से बना सकते हैं।
इसे दशमलव को हटाना है, चेंज करना है दशमलव को। यहाँ पर दस है, अगर दशमलव हटेगा तो नीचे कितना जीरो हो जाएगा, एक जीरो हो जाएगा। अगर यहाँ पर पहले से दस है, इसको दशमलव हटाएंगे तो कितना, दशमलव के बाद दो अंक है तो एक पर कितना हो जाएगा, दो जीरो हो जाएगा। अब यह कितना हो जाएगा, बारह बटा दो जीरो एक जीरो तीन जीरो, एक पर कितना जीरो, तीन जीरो। अब नीचे कितना जीरो है, तीन जीरो है। अगर तीन जीरो को हटाएंगे तो दशमलव कितना अंक बाद होगा, तीन अंक बाद, लेकिन ऊपर में मेरा अंक कितना है, दो है, एक जीरो लेके तीन अंक बना देंगे। अगर यहाँ पर जीरो हुआ zero point one two five, अगर नीचे दस है, अगर इसको दशमलव को चेंज करना है तो क्या करेंगे हम, दशमलव चेंज करना है, अगर दशमलव को हटाना है तो इसको क्या करेंगे, वन टू फाइव यहाँ हो जाएगा। दशमलव जब हटाएंगे दशमलव के बाद कितना, तीन अंक है, तो ये दस तो पहले से ही है, दशमलव हटेगा तो एक पर कितना जीरो हो जाएगा, तीन जीरो, क्योंकि दशमलव जब भी हटता तो एक पर जितना दशमलव हटाने के लिए क्या करते हैं, नीचे में एक पर तीन जीरो डालेंगे, क्योंकि यहाँ दशमलव के बाद तीन अंक है तो नीचे क्या होगा, एक पर तीन जीरो हो जाएगा। अब इसको क्या हो जाएगा, ऊपर में एक सौ पच्चीस और ये एक जीरो और तीन जीरो, कितना, एक पर कितना जीरो, चार जीरो। अब ये चार जीरो को हटाना है तो क्या करेंगे, दशमलव कहाँ लाएगा, चार अंक के बाद, लेकिन मेरा अंक कितना है, तीन ही है, तो एक जीरो डाल के चार अंक पूरा लेंगे। अगर एक सौ छियालीस है, दशमलव यहाँ है, अगर यहाँ पर हमको सौ है, दशमलव को चेंज करना है, अगर ये दशमलव हटाना है तो ऊपर में क्या एक सौ छियालीस हो जाएगा, दशमलव हट जाएगा, पहले से ये सौ है, दशमलव हटाएंगे तो क्या करेंगे, दशमलव के बाद कितना अंक है, एक अंक है, तो यहाँ एक पर कितना जीरो, एक जीरो। दशमलव हटाने के बाद दशमलव के बाद जितना जीरो अंक रहेगा उतना ही एक पर जीरो होगा। अब ये एक सौ छियालीस बटा कितना हो जाएगा, नीचे कितना जीरो होगा, तीन जीरो। अब दशमलव कितना अंक बाद होगा, तो ये तीनों जीरो को हटाएंगे तो दशमलव कितना अंक बाद होगा, तीन अंक बाद, तो एक दशमलव एक दो दशमलव यहाँ हो जाएगा। मान लो दशमलव वन पॉइंट सेवन सेवन है, इसको अगर दस से करना है तो दशमलव को चेंज करना है तो क्या करेंगे हम, इसको दशमलव को अगर हटाना है तो यह कितना हो जाएगा, एक सौ सतहत्तर, यह हो जाएगा बट्टा दस। दशमलव हटाएंगे तो क्या एक सौ सतहत्तर बन जाएगा, ये दस तो पहले से ही है। दशमलव के बाद कितना, एक दो, दशमलव के बाद दो अंक है तो एक पर दो जीरो, या हो जाएगा एक सौ सतहत्तर बट्टा यह एक पर कितना है, दो जीरो एक जीरो तीन जीरो, एक पर कितना जीरो, तीन जीरो।
अब इसको तीन जीरो को हटाएंगे तो क्या करेंगे हम, तीन जीरो हटाएगा तो ऊपर में कितना होगा, तीन अंक बाद दशमलव होगा, दशमलव यहाँ पर हो जाएगा। जितना जीरो हटेगा उतना ही अंक के बाद दशमलव होगा। तीन जीरो कट गया तो ऊपर में कितना अंक बाद दशमलव होगा, तीन अंक बाद दशमलव यहाँ पर हो जाएगा। अब हम जानेंगे रूल नंबर दो, दशमलव हटाने का नियम। जैसे जीरो पॉइंट टू है, दशमलव को हटाना है तो क्या करेंगे हम, जीरो पॉइंट टू है बटा में कितना है, दस है। अगर दशमलव हटाना है तो ऊपर में दो हो जाएगा, नीचा में क्या होगा, दशमलव हटाएंगे तो नीचा में कितना जीरो हो जाएगा, दस। दशमलव हटाएंगे तो यहाँ एक पर एक जीरो हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, दो बटा एक सौ। इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, पचास बार में, हो जाएगा एक बटा पचास। अगर दशमलव हटाना है, दो पॉइंट पाँच है बटा कितना है, बटा पाँच है। अगर ये दशमलव को हटाना है तो नीचे क्या करेंगे हम, पच्चीस, दशमलव के बाद कितना अंक है, एक अंक है, तो एक पर एक जीरो। अब इसको काटेंगे तो कितना, पचा पच्चीस, पाँच दूना दस, एक बटा दो। अगर यहाँ पर वन पॉइंट टू फाइव है बटा कितना है, बटा अगर सौ है, अगर दशमलव हटाना है, अगर दशमलव को हटाएंगे तो यह कितना एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अब पहले से सौ है गुने दशमलव के बाद कितना अंक है, दो अंक है, तो यहाँ पर एक पर कितना जीरो, दो जीरो। अब इसको काटेंगे, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पंचे सवा सौ, पाँच से काटेंगे कितना बार में कटेगा, बीस बार में। अब ऊपर में कुछ अंक नहीं है तो एक बचेगा, बटा में बीस चौका अस्सी हो जाएगा। अगर एक सौ दस है, इसको अगर हम दशमलव हटाएंगे तो ये कितना एक सौ दस हो जाएगा। वन पॉइंट वन जीरो था, अगर दशमलव हटाएंगे तो ये एक सौ दस हो जाएगा। पाँच पहले से ही है, दशमलव के बाद कितना दो अंक है तो एक पर कितना जीरो, दो जीरो। यह हो जाएगा एक सौ दस बटा पाँच सौ। अब ये जीरो से जीरो कट जाएगा तो क्या हो जाएगा, ग्यारह बटा पचास। फिर आगे देखो एक सौ छियालीस है, अगर दशमलव यहाँ दस है, अगर ये दशमलव को हटाना है तो यह एक सौ छियालीस बटा दस गुने दशमलव के बाद कितना दो अंक है तो एक पर कितना जीरो, दो जीरो। अब यह हो जाएगा एक सौ छियालीस बटा एक हज़ार।
अगर यहाँ पर दिया है वन पॉइंट टू फाइव बटा दिया है दस, अगर दशमलव को हटाएंगे तो यह हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटा दस। दशमलव हटेगा तो नीचे कितना होगा, एक पर कितना जीरो, दशमलव के बाद दो अंक है तो एक पर हो जाएगा दो जीरो। अब यह हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटा एक पर कितना जीरो, तीन जीरो, सौ गुने दस कितना एक हज़ार। अब इसको काटेंगे पच्चीस पंचे सवा सौ, पच्चीस चौका सौ और जीरो के जीरो। अब फिर यह कटेगा पाँच अट्ठे चालीस, यह हो जाएगा एक बटा आठ। अगर यहाँ पर लिखेंगे जीरो पॉइंट टू फोर, इसको अगर दस से काटना है, दशमलव को हटाएंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, चौबीस होगा। दस तो पहले से ही है, दशमलव के बाद कितना अंक है, दो अंक है, तो एक पर दो जीरो। अब यह हो जाएगा चौबीस बटा एक हज़ार। इसको दो से काटेंगे तो कितना होगा बारह, इसको दो से काटेंगे तो कितना होगा पाँच सौ। यह हो जाएगा बारह बटा पाँच सौ। अभी भी ये कट सकता है, दो से तो छः, दो से तो यहाँ हो जाएगा दो सौ पचास। अब अगला रूल है भिन्न को दशमलव में बदले, चेंज फ्रैक्शन इनटू decimal. अब नीचे रूल नंबर तीन, भिन्न को दशमलव में बदले, फ्रैक्शन चेंज इनटू भिन्न। अब यहाँ क्या करेंगे, इसे दो है, दो बटा पाँच, ये क्या है, भिन्न है। भिन्न को बदलना किसमें, दशमलव में। इसमें क्या करेंगे, हम दो में पाँच से भाग करेंगे, पाँच से दो में भाग नहीं लगेगा, यहाँ दशमलव डालेंगे, यहाँ जीरो हो जाएगा, पाँच चौका बीस, यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर। फिर दूसरा है दो बटा चार, अगर दो बटा चार को काटेंगे, इसको हम दशमलव में बदलना है, तो दो में क्या करेंगे हम चार से भाग लगाएंगे, नहीं लगेगा, यहाँ दशमलव डालेंगे, यहाँ पर जीरो, अब ये चार पंचे बीस कट जाएगा, यहाँ पर जीरो उतार देंगे, यहाँ कितना इसका मान हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। अगर इसको लगाएंगे हम बारह, बारह में अगर हमको भाग कितना पाँच है, अगर इसको दशमलव में बदलना है तो क्या करेंगे, बारह में हम पाँच से भाग करेंगे, पाँच दूना कितना होगा दस, बचेगा दो। आप पाँच से दो नहीं लाएगा, दशमलव डालेंगे यहाँ पर, दशमलव डालेंगे तो क्या होगा जीरो हो जाएगा, और पाँच चौका बीस, ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट फोर।
फिर अगला देखेंगे एक सौ पच्चीस है, अगर इसको दशमलव में बदलना है तो क्या करेंगे हम, एक सौ पच्चीस में सौ से भाग करेंगे तो सौ से एक बार में लगेगा, यहाँ बचेगा पच्चीस। अब अब सौ से पच्चीस नहीं लगेगा, दशमलव डालेंगे तो यहाँ जीरो हो जाएगा। अब सौ दूना दो सौ, यहाँ बचेगा पचास, फिर ये सौ से नहीं लगेगा, फिर यहाँ जीरो उतारेंगे एक। अब ये कितना बार में कट जाएगा, पाँच बार में हो जाएगा पाँच सौ। इसका मान कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू फाइव। तो तुम्हारा दिया हुआ है दो बटा पंद्रह, तो इसमें क्या करना है हमको, दो में पंद्रह से भाग करना है। तो पंद्रह से दो में भाग नहीं लगेगा तो यहाँ पर क्या करेंगे, दशमलव उतारेंगे तो एक जीरो डालेंगे। अब पंद्रह से कितना बार में लगेगा, एक बार में हो जाएगा पाँच, दस में से पाँच गया या एक कट जाएगा। अब फिर ये पाँच से पंद्रह से पाँच लगेगा, नहीं लगेगा, फिर यहाँ जीरो उतारेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, फिर यहाँ जीरो उतारेंगे, फिर पंद्रह तिया पैंतालीस, फिर यहाँ जीरो उतारेंगे, फिर यहाँ पंद्रह तिया कितना हो जाएगा, पैंतालीस। यह अंक तुम्हारा क्या हो जा रहा है, ये अंक तुम्हारा कितना भी बार डालेगा तो तीन तीन रिपीटेशन हो रहा है इसका। जब भी रिपीट होगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो पॉइंट वन रिपीट किसका हो रहा है, थ्री थ्री का रिपीट हो रहा है, तो थ्री पर क्या करेंगे हम, बार चढ़ा देंगे। इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, रेकरिंग बोलते हैं। तो ये क्या आएगा जीरो पॉइंट वन थ्री। इसका एक और है, अगर दस में दस में तीन है, इसको दशमलव में बदलना है तो इसको हम क्या करेंगे, दस में तीन से भाग करेंगे तो तीन तिया नौ, बच्चे का एक, ये अभी नहीं लाएगा तो दशमलव डालेंगे, फिर दस, फिर तीन तिया नौ, फिर यहाँ हो जाएगा नौ, फिर एक, फिर जीरो, फिर नौ, फिर यहाँ हो जाएगा तीन, फिर नौ, फिर एक। ये तीन तीन के प्रक्रिया हमेशा ही चलते ही रहेगा। इसमें रिपीट किसका हो रहा है, तीन का रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पर लिख लेंगे थ्री पॉइंट थ्री पर क्या चढ़ा देंगे हम, बार चढ़ा देंगे। इसको हिंदी में रेकरिंग बोलते हैं। जो अंक रिपीट करेगा उसके ऊपर में हम बार चढ़ा देंगे। अब रूल नंबर क्या है, फोर, decimal का जोड़। अब decimal का जोड़, दशमलव वाला जोड़ हम बता रहे हैं। So one point two five plus zero point one two five, अगर इस दोनों का जोड़ करना है तो इसको नीचे डालेंगे हम वन पॉइंट टू फाइव। देखो इसमें क्या है, हमेशा पॉइंट वाला को यहाँ zero point one two five, इसको जो दशमलव दशमलव हमेशा सामने सामने मिलना चाहिए। देखो यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है, यहाँ दशमलव के बाद कितना, तीन अंक है, तो यहाँ भी तीन अंक पुराएंगे, एक जीरो डाल देंगे। जीरो डालने से अंक में कोई चेंज नहीं होगा। अब यह पाँच हो जाएगा, पाँच दो सात, दो एक तीन, दशमलव के दशमलव एक एक, इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, one point three seven five. फिर दूसरा जोड़ते हैं one point four six seven plus two point four seven. अभी दोनों क्या करना है, ऐड करना है। अब दोनों क्या करना है, जोड़ करना है। पहले यहाँ पर लिखेंगे one point four six seven और यह कितना है, two point four seven, two point four seven. यहाँ पर दशमलव के बाद कितना अंक है, तीन अंक है। यहाँ पर दशमलव के बाद कितना, दो अंक है, तो यहाँ भी तीन अंक लेंगे, एक जीरो डाल देंगे। अब यह कितना हो जाएगा, सेवन सात छः तेरह, चार चार आठ एक नौ, दो एक तीन, यहाँ हो जाएगा three point nine three seven. दशमलव के बाद जो अंक होता है उसको हम नाइन थ्री सेवन बोलें, ऐसा नहीं कि नौ सौ सैंतीस बोलेंगे, नौ सौ सैंतीस बोलेंगे तो गलत हो जाएगा, इसको हम नाइन थ्री सेवन बोलेंगे। अब दूसरा अंक ले लेते हैं zero point five two plus one point two five plus one point six.
अगर तीनों को जोड़ करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, ज़ीरो पॉइंट फाइव टू ले लेंगे, इसके वन पॉइंट टू फाइव, तो वन पॉइंट टू फाइव, इसका क्या है one point two six, one point six. Point point हमेशा मिलते ही चलेंगे। और यहाँ पर क्या दशमलव के बाद दो अंक, दशमलव के बाद दो अंक, दशमलव के बाद कितना अंक है, एक ही अंक है, तो यहाँ एक और अंक जीरो डाल के दो अंक पूरा लेंगे। अब इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दो सात, छः दो आठ पाँच तेरह, हासिल एक, एक एक दो एक तीन, इसका हो जाएगा थ्री पॉइंट थ्री सेवन। इसको हम आगे ले लेंगे two plus three point five two plus three point zero five plus one point two six, ये सबको क्या करना है, ऐड करना है। तो पहले क्या है, टू है, इसके बाद कितना है थ्री पॉइंट फाइव टू, इसके बाद है थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव, फिर वन पॉइंट टू सिक्स। देखो यहाँ पॉइंट नहीं है, इसके बाद पॉइंट यहाँ डाल के क्या करेंगे, पॉइंट के बाद यहाँ कितना कितना अंक है, दो दो अंक है, यहाँ पर टू जीरो डाल लेंगे, क्योंकि पॉइंट के बाद जीरो डालने से इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। छः पाँच ग्यारह दो कितना जाएगा तेरह, पाँच दो सात एक आठ दशमलव दो तीन पाँच तीन आठ एक नौ, ये तुम्हारा हो जाएगा nine point eight three. One point two five plus zero point five zero plus three point five plus one point two five, one five two five zero. इसको ऐड करना है तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको उतारेंगे वन पॉइंट टू फाइव, यहाँ पर कितना जीरो पॉइंट फाइव जीरो, तो पहले जीरो इधर रखेंगे, पॉइंट से पॉइंट मिलाएंगे फाइव जीरो, इसके बाद three point five, three point five, इसके बाद one point two five zero, one point two five zero. अब इसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे, जोड़ेंगे तो दशमलव के बाद सबसे बड़ा अंक किसका है, तीन अंक ये है, एक दो तीन, तो सभी को क्या करेंगे हम तीन अंक में डालेंगे। तो यहाँ पर कितना दो अंक है, एक जीरो पूरा के तीन अंक डाल देंगे। दशमलव के बाद यहाँ कितना दो अंक है, तो यहाँ एक जीरो पूराएंगे तीन अंक पूरा जाएगा। दशमलव के यहाँ एक अंक है, दो को जीरो डाल देंगे तीन अंक आ जाएगा। अब सभी सेम हो गया, सब तीन तीन अंक में आ गया। अब यहाँ जीरो फाइव फाइव टेन हासिल एक, पाँच पाँच दस, दो बारह दो चौदह एक पंद्रह हासिल एक, तीन एक चार एक पाँच, तीन दो पाँच एक हासिल कितना आ जाएगा छः, यही तुम्हारा ऐड हो जाएगा, हो जाएगा छः पॉइंट Five five zero five zero. अगर दूसरा जोड़ेंगे हम दो प्लस तीन point zero zero five plus चार पॉइंट ज़ीरो टू फाइव, अगर इसको ऐड करना है तो पहले क्या दो लिखेंगे, इसके बाद क्या है three point zero zero five, फिर कितना है फोर पॉइंट ज़ीरो टू फाइव। अगर इसको जोड़ करना है तो दशमलव के बाद कितना अंक है, तीन तीन अंक है, तो यहाँ भी क्या करेंगे दशमलव के बाद हम तीन अंक पूरा लेंगे, क्योंकि दशमलव के बाद क्या है जीरो डालने से कोई फर्क नहीं पड़ता। पाँच पाँच दस, दो एक तीन, जीरो के जीरो हो जाएगा, चार तीन सात दो नौ, इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा nine point zero three zero. एक और इसका जान जाओ, टू पॉइंट जीरो जीरो है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो लिख सकते हैं। अगर थ्री पॉइंट जीरो जीरो है तो इसको हम क्या लिखेंगे, थ्री लिख सकते हैं। अगर वन पॉइंट फाइव जीरो जीरो है तो इसको हम वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। टू पॉइंट सिक्स जीरो है जीरो जीरो तो इसको हम टू पॉइंट सिक्स लिख सकते हैं। अगर यहाँ ग्यारह पॉइंट टू सिक्स जीरो है तो इसको हम ग्यारह पॉइंट टू सिक्स लिख सकते हैं, क्योंकि जीरो दशमलव के बाद जीरो का कोई वैल्यू नहीं रहता। अगर यहाँ दो दशमलव पाँच जीरो है तो इसको हम दो टू पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। तो यहाँ चार पॉइंट चार जीरो जीरो है, इसको हम लिख सकते हैं चार पॉइंट चार। अगर एक दशमलव जीरो जीरो है तो इसको हम एक लिख सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और अपने घर में छोटे बच्चों तक पहुंचाएं।